विश्व निकाय के साथ काम करने वाली पूर्व भारतीय सेना अधिकारी कर्नल वैभव अनिल काले की दक्षिणी गाजा के संघर्ष राफा शहर में एक हमले के दौरान मौत हो गई। वह वाहन से यात्रा कर रहे थे और तभी वह हमले का शिकार हुए। छियालीस वर्षीय कर्नल काले की मौत इजराइल हमला युद्ध शुरू होने के बाद से संयुक्त राष्ट्र के लिए पहली अंतर्राष्ट्रीय क्षति है। इससे पहले फिलिस्तीनी लोग मारे गए थे। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी मिशन ने घटना पर दुख जताया है। संयुक्त राष्ट्र प्रमुख एंटोनियो गुटरेस ने घटना पर दुख जताते हुए निंदा की है। इजराइल ने हमले की जांच के आदेश दिए हैं। नई दिल्ली में अधिकारियों ने कहा, कर्नल वैभव अनिल काले ने 2022 में भारतीय सेना से समय पूर्व सेवानिवृत्ति ले ली थी और दो माह पहले संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा व रक्षा विभाग डीएसएस में सुरक्षा समन्वय अधिकारी के रूप में शामिल हुए थे। राफा में यूरोपीय अस्पताल की ओर जा रहे काले के साथ यात्रा कर रहा दूसरा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसकी पहचान नहीं हुई। काले ने जम्मू कश्मीर राइफल्स में सेवा की थी। वहीं गाजा में हमास के खिलाफ इजरायली सैन्य कार्रवाई के बीच भारत ने जारी संघर्ष में नागरिकों की मौत की कड़ी निंदा करते हुए इससे होने वाली मानवीय संकट को बिल्कुल अस्वीकार्य बताया है। भारत ने कहा, इजराइल हमास संघर्ष के कारण पैदा मानवीय संकट बढ़ रहा है और गाजा व उसके बाहर अस्थिरता बढ़ने की भी आशंका है। संघर्ष में महिलाओं और बच्चों की दर्दनाक हानि भी हुई है। संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने फिलिस्तीन पर दसवें यूएनजीए आपातकालीन विशेष सत्र में फलस्तीन की पूर्व सदस्यता का स्वागत करते हुए कहा, मौजूदा विवाद का एकमात्र उपाय द्विराष्ट्र समाधान है। इस संघर्ष के चलते उत्पन्न मानवीय संकट बिल्कुल अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा, अंतर्राष्ट्रीय कानून और अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का हर किसी को हर परिस्थिति में सम्मान करना चाहिए। इजराइल पर 7 अक्टूबर के हमले पर कंबोज ने यह भी कहा, इजराइल पर हमास का हमला भी समान रूप से हमारी निंदा का पात्र है। उन्होंने आतंकवाद और बंधक बनाने की घटना को भी अनुचित बताया।